हेलो फ्रेंड, fastrack का नया आर्टिकल लॉन्च हो चुका है स्मार्ट वॉच में, Fastrack Reflex Kruz. Large display, ultra VU display, single synchronize Bluetooth calling watch है ये। fastrack के आपको इसमें जो मेन फीचर्स देखने को मिलते हैं उनमें all enable coach, hand plus sports mode, hand plus watch faces, stress monitoring and ten days का इसका बैटरी बैकअप है। I P sixty eight यानी water and dust resistant watch है ये। अभी हम इस वॉच की अनबॉक्सिंग करेंगे। तो ये देखिए ब्लूइश कलर है, कॉबलेट ब्लू इसे बोलते हैं। तो ये कलर में आपको इसकी डिवाइस देखने को मिलती है। डिवाइस को हम ऑन करते हैं, उससे पहले मैं आपको इसकी जो साथ एसेसरी वगैरह है वो दिखा देते हैं। तो डिवाइस ऑन होते सबसे पहले आपको देखने को मिल जाता है download this Fastrack Reflex word app and scan to pair. तो यहाँ पे मैं देखता हूँ जैसे बाकी वॉचेस की तरह इस पर डिस्प्ले आती है या नहीं, नहीं आई। तो हम इसे अभी कनेक्ट करके भी देखेंगे। उतनी देर मैं इसको साइड पर रख देता हूँ एंड मैं आपको दिखाता हूँ इसके साथ क्या-क्या है देखने को मिलता है। सबसे पहले तो आपको प्रोडक्ट मैनुअल देखने को मिल जाता है। प्रोडक्ट मैनुअल में आपको proper handling and caring, water resistant के बारे में जानकारी मिलती है कि कितनी डीपली आप इसे यूज़ कर सकते हैं, कितनी देर तक आप इसे पानी में यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपको जो बैटरी है, बैटरी की केयर एंड हैंडलिंग का। तो मैं वॉच को आपको शेयर करने से पहले एक बात बता दूं कि जो fastrack के आर्टिकल्स हैं, fastrack या टाइटन के आर्टिकल्स हैं, उनके साथ जो चार्जिंग केबल मिलती है उसकी कोई वारंटी नहीं देती कंपनी। तो कल को अगर आप परचेज़ कर रहे हैं तो आपको जानकारी होनी चाहिए कि जो Fastrack Reflex की वॉचेज़ आती हैं उनकी चार्जर की कोई सर्विस नहीं है फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो उसको केयर्स के साथ ही यूज़ करना है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है मैनुअल में कि कैसे आपको इसे कनेक्ट करना है, कैसे चार्जिंग करना है और प्रॉपर इसके फीचर्स के बारे में आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पे वारंटी रजिस्ट्रेशन का भी देखने को मिल जाता है। ये अभी तक किसी वॉचेज में नहीं आया था। यहाँ पे आता है scan the Q R code on the price tag of your watch और enter the seven digit product I D on the back cover. तो ये वे से आप अपनी वॉच को रजिस्टर करा सकते हैं ऑनलाइन और ऑनलाइन इसकी ई वारंटी यानी सर्विस ले सकते हैं। इसके साथ आपको ब्लू कलर का स्ट्रैप देखने को मिलता है और विदाउट आजकल जो लूप्स है उसके बिना वाला आता है, यानी यहाँ से कट होता है तो जब आप इसे वियर अप करते हैं then ये पोर्शन आपको इंटरनल लोकेशन में सेट हो जाता है। Then इसमें जो पिन्स हैं, रिमूवेबल पिन्स हैं, तो आप इसे ईज़िली कनेक्ट कर सकते हैं, खुद किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। ये देखिए, यहाँ से मैंने इसको कनेक्ट किया, जस्ट मूव किया एंड कनेक्ट हो गया। तो इसके अलावा जो मैग्नेट केबल देखने को मिलती है, थोड़ा सा साइज़ इसका डिक्रीज़ कर दिया गया, लेकिन इसकी पकड़ काफ़ी अच्छी है।
वॉच की कनेक्टिविटी के लिए जो एप्लीकेशन है उसका नाम है Fastrack Reflex वर्ल्ड। एंड्रॉयड हो या फिर आईओएस, दोनों में से आप कहीं पे भी आप इसे इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। Fastrack Reflex वर्ल्ड आप इंस्टॉल करते ही ओपन कीजिए, देन आपको साइन अप के लिए आएगा। परमिशन के लिए आपको I have read and accept पे इनेबल करके एक्सेप्ट कर देना। एक्सेप्ट करते ही आपको बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के लिए आएगा। बैटरी ऑप्टिमाइजेशन डिसेबल करना ज़रूरी होता है कॉल फीचर अदर नोटिफिकेशंस के लिए। और अलाउ करते ही आपको मोबाइल नंबर एंटर करना। मोबाइल नंबर एंटर करते एक ओटीपी जनरेट होगा, वो ओटीपी आपने फिलअप कर देना या ऑटो फिलअप पे क्लिक कर देना। अलाउ करते ही आपका ओटीपी एंटर हो जाएगा। कंटिन्यू करते अकाउंट वेरीफाइड हो जाएगा। इसके बाद आपको कैमरा परमिशन, नियर बाय यानी लोकेशन परमिशन एंड ब्लूटूथ के लिए परमिट अलाउ करना होता है। ये तीनों फीचर्स को अलाउ करते ही आपको while using the app select कर लेना है, अलाउ एंड ब्लूटूथ के लिए अलाउ करके ब्लूटूथ फीचर को ऑन कर लीजिए, अलाउ कर दीजिए। और जैसे ये सब अलाउ कर देंगे, देन वॉच पे जाएंगे, वॉच पे क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे। स्कैन करते कनेक्टिविटी के लिए ये आपको वॉच के ऊपर अलाउ करे, अलाउ के लिए ऑप्शन आएगा। जैसे आप उसे अलाउ कर देते हैं, टिक पे क्लिक कर देते हैं, वॉच एंड मोबाइल एप्लीकेशन में पेयर्ड सक्सेसफुली हो जाएगा। पेयर्ड होते ही आपको फिर से डिवाइस अलाउ के लिए आएगा, अलाउ कर देना और फर्मवेयर ये फाइंड आउट करेगा। अगर फर्मवेयर अपडेट होना होगा तो अपडेट होगा। इधर आप अपनी डिटेल को कंटिन्यू फिलअप करते जाइए। आप अपनी फुल डिटेल को फिलअप करते ही यहाँ पे ब्लूटूथ पेयरिंग के रिक्वेस्ट आया और मैं आपको बता दूं कि Bluetooth pairing single MAC address से है और कॉल नोटिफिकेशन भी इसी मैक एड्रेस से वर्कआउट करता है। तो ये सब डिटेल मैंने फिलअप कर दी, अब कंटिन्यू पे क्लिक कर रहा हूँ। अगर आपको गूगल फिट पे लॉगिन करना है तो कर दीजिए, इधर स्किप कर दीजिए। इसके बाद वेदर के लिए परमिशन मांग रहा है, परमिट कर दीजिए। इसके बाद डोंट डिस्टर्ब फीचर के लिए तो आपने जैसे करेंगे तो नोटिफिकेशन डोंट डिस्टर्ब एक्सेस के लिए आपको एक नोटिफिकेशन विंडो आएगी। विंडो में से Fastrack Reflex को अलो कर देना, अलो करके बैक कर देना।
देन इसके बाद आपको सेटिंग टैब पे आना है, यहाँ पे टर्न ऑन नोटिफिकेशन अलो कर देना है। टर्न ऑन नोटिफिकेशन अलो करते आपको नोटिफिकेशन विंडो आएगी, उसमें से एक्सेस दे देना है जो भी आपने डिवाइस एंड एप्लीकेशन, इसमें real time access, conversation access, notification, mute, तो जो भी आपको रिक्वायर्ड है उसको आप टिक कर दीजिए। अगर कोई नहीं रिक्वायर्ड तो आप उसे अनटिक कर दीजिए, जैसे मैं यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ। तो आप जो भी इसे सेलेक्ट करेंगे अलाउ कर दीजिए एंड बैक कीजिए। एंड फ़ोन एक्सेस के लिए आपको अलाउ का आ रहा है, यहाँ पे call notifications and call logs और जो कॉन्टैक्ट्स हैं उन सबको अलाउ करना होता है। इसके बाद आपको माई वॉच में सबसे पहले देखने को मिलता है अलेक्सा बिल्ट इन। अगर आपका अकाउंट क्रिएटेड है तो आप लॉगिन कर लीजिए, आइदर आप न्यू क्रिएट करके अकाउंट को अलेक्सा बिल्ट इन पे लॉगिन कर लीजिए। मेरा क्रिएट नहीं है और मैंने अभी करना भी नहीं है, तो मैं नेक्स्ट स्टेप पे चला जाता हूँ। इसके बाद लिफ्ट टू व्यू है, अगर आपने नहीं ऑन किया तो टर्न ऑन कर दीजिए। देन फेवरेट कॉन्टैक्ट्स, इसमें आप कोई जो आपके फेवरेट कॉन्टैक्ट्स हैं टेन कॉन्टैक्ट्स इसमें आप ऐड कर सकते हैं। कोई भी आपके जो मेन हैं फैमिली कॉन्टैक्ट्स हैं या कोई पर्सनल कॉन्टैक्ट्स हैं उन्हें आप यहाँ पे अलो कर दीजिए। जो भी आप सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपको सेव का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करते हैं ऐसे आपको एक डिस्प्ले आएगा। इसके बाद फिर से आपने सेव करना है। सेव करोगे तो कॉन्टैक्ट्स आपकी वॉच पे सिंक्रोनाइज हो जाएंगे। इसके बाद हमें देखने को मिलता है यहाँ पे अनपेयर का ऑप्शन, तो अगर वॉच को आपने अनपेयर करना है तो यहाँ से अनपेयर कर लीजिए, आइदर रहने दीजिए। तो इसके बाद आता है अलार्म। अलार्म आप यहाँ पे मल्टीपल अलार्म को ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ अप्रॉक्सीमेट मैंने जो ऐड ऑन किए हैं, मैं टेन अलार्म तक की ऑप्शन यहाँ पे ऐड ऑन कर सकता हूँ। देन इसके बाद का जो फीचर है वो है डोंट डिस्टर्ब फीचर। अगर आप डोंट डिस्टर्ब फीचर को ऑन करना चाहते हैं, जितने बजे का टाइम सेट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप इसे ऑन कर सकते हैं। इसके बाद है वेदर। वेदर को अगर आप अपने ऑन ऑफ करना कर सकते हैं। म्यूज़िक फीचर भी यहाँ पे आपको इनेबल देखने को मिलता है। देन आता है फर्मवेयर अपडेट, तो अगर ऑलरेडी अपडेटेड है तो कोई ज़रूरत नहीं यहाँ पे जाने की। देन इसके बाद है एडिट स्पोर्ट्स। तो एडिट स्पोर्ट्स एक्टिविटी में जो आपको फर्स्ट सिलेक्टेड ऑप्शन है ट्वेंटी, तो आप उनको चेंज भी कर सकते हैं। कोई और रखना चाहते हैं वहाँ पे तो आप माइनस की जगह उनको ऐड ऑन करके प्लस करके सेव कर सकते हैं। इसके बाद का जो टैब है वो है वॉच फेसेस का। इसमें हम कस्टम वॉच फेस जैसे खुद का वॉच फेस भी लगा सकते हैं। तो मैं एक फ़ोटो क्लिक कर लेता हूँ। टेक ए फ़ोटो पे जाते हैं, यहाँ पे हम कोई भी फ़ोटो को क्लिक कर लेते हैं जो आपको अच्छा लगे, या फिर आप कस्टमाइज फ़ोटो जो आपने ऑलरेडी क्लिक की हुई है उनको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब इसकी पोजीशन को हम चेंज कर सकते हैं, जैसे टॉप लेफ्ट है टॉप राइट कर सकते हैं, टॉप बॉटम लेफ्ट कर सकते हैं, बॉटम राइट भी कर सकते हैं। तो जो भी आपको सही लगे उसको सिलेक्ट करके देन नेक्स्ट पे क्लिक करें। एंड इसके बाद आता है इंस्टॉल ऑन वॉच। तो यहाँ पे क्लिक करते ही जो वॉच फेस है आपकी वॉच पे अपना अपडेट होने शुरू हो गया और कुछ ही सेकंड में ये वॉच पे विजिबल हो जाएगा।